गीता में अर्जुन को स्वयम भगवान कह रहे हैं कि उस परमेश्वर की शरण में जा उसके लिए उन संतों के पास जा जो तत्वदर्शी हो इसी प्रकार हजरत मुहम्मद को उनका अल्ला कह रहा है कि कोई और पूर्ण परमात्मा है उसको पाने के लिए उन तत्वदर्शी संत की तलाश कर वो प्रभू कौन है ये जानने के लिए कृपया अवश्य सुनिये जगत गुरूत तत्वदर्शी संत रामपाल जी महराज के अम्रित वचन पुनात्मा इस काल का ये विशनु का ये परवर्म जिसको ये कह रहे है ये काल है सरपुरुश है इसका पर्थम दरिश्टी कोण से देखें तो ये बगवान न पढ़िया है देखो कितनी बढ़िया पर्थवी दे रखी है कादू किसम सेव संत्रे गेहूं चनाबाज राजवार कितने अच्छे परकार का खाद्य आहर हमें अपलब्द करवा रखिया है और पर्थवी में कितना मिठा जल दरियाएं बहार रखी है कैसे वर्सा होती है सुर्य उज्जे हो रहा है अस्थ हो रहा है प्रमात्मा ही लगता है और फिर देखें किसी का वेट आमर गया किसे की वेटी मर गयी कहीं पर फलडा गया कि तब वो कम पा गया दुर गटना में एक-एक प्रिवार के तिन-तिन विक्ति मारे जा रहे हैं ये एक लाख मानो शरीर धारी प्रानियों के सुक्सम शरीर को तपत सिला पर भून कर एक तवा है वहाँ पर इसका बहुत बड़े पत्थर की टुकडी संगे मरमर जैसी वो अपने आप हीट रहती है उसमें और उस पर भून कर खाता है इसको सराफ लगया हुआ उसके लिए सब जबस्था इसने कालने कर रखी है अब ये तो कंसेप्ट कलियर हो गया कि इसलिए गीता जे द्यायर नंबर 15 के सलोक नंबर 17 में कहा कि उत्तम पुरुष तो अन्य है परमातमा इती उधारत है जिसको भगवान कहा दाता है वो है स्रेष्ट परमातमा तो कोई और है गीता ज्यान दाता से भी और सर और अक्सर पुरुष से दोनों से अलग है सर पुरुष और अक्सर पुरुष से और फिर कहा कि वही तीनों लोकों में प्रवेश करकर सब का धारन पुरुषन करता है वो है अविनासी प्रमात्मा अपनात्मों गीताजिद्ध नुमर 15 के स्लोक नुमर 16 में अक्सर पुरुस कहा है अक्सर माने अविनासी होता है अब आपने सिर्ष्टी रचना में सुना है कि प्रमेश्वर प्रमक्सरप्रमने कभीर देव जी ने अपने पूतर अचिंत से कहा था कि तू सिरिष्टी रच वो देखना चाहते थे उनको ये आगा कराना चाहते थे कि समर्थ का काम समर्थ ही कर सकता है तो अचेंत ने प्रमात्मा से प्राप्त वचन से क्योंकि प्रमात्मा प्रमेश्वर ने कह दिया था कि तू सिरिष्टी रच तो वचन चला गया मालिकी सक्ति उसके पास पहुंची उससे उसने इस अक्सर पुरुष की उत्पती की एक व्यक्ती उत्पन किया अपना पूत्र वचन से और उसका नाम अक्सर पुरुष रख दिया कि यह अविनासी हो गया अविनासी बच्चा है मेरा इसलिए वो अक्सर पुरुष कहला है लेकिन वो वास्टों में अक्सर नहीं है अब देखो सरपुरुष तो सीधा अंडरस्टूड है नासवान अक्सर पुरुष यह अविनासी का है अभी इससे कलियर होगा अब गीता जी को समझना ये तत्व ग्यान के बिना बड़ा कठिन है अब तत्व ग्यान हमारे पास है ये मास्टर की है सभी सब्द गरंथों को समझने की ये खजाना आसानी से खुल जाता है अपने अत्माओं ये दस मिन्ट का सत्संग आज के दो गंटे का निस्करस देगा आपको हादेगा शिरीमद्द देवी भाग्वत गीता परैस गोरगपुर से परकासी थे संपाद गनवान परसाद ओधार चिमनलाल गो स्वामी परकास मुद्र कें घीता परैस गोरगपुर गोविन बनकारियल कुल करता का संस्थान इसके 123 पर्षट पर तीसरे सकंद में तीसरा सकंद और तिरो भाव मने मर्टू हुआ करता है केवल तुम ही नित हो जगत जन्नी हो परकर्ती और सनातनी देवी हो परकर्ती दुर्गा को कहते हैं बिर्मा विश्णो में स्विकार करते हैं हमारा जन्म और मर्टू होता है पगवान संकर बोले देवी यदी महाभाग विश्णो तुम ही से परगट हुए है तुन के बाद उत्पन होने वाले बिर्मा भी तुमारी बालक हुए फिर मैं तुम गुनिलिला करने वाला संकर क्या तुमारी संतान नहीं हुआ अर्थात मुझे भी उत्पन करने वाली तुम ही हो सिवे शंपुन संसार की शिरिष्टी करने में तुम बड़ी ततुर हो इस संसार की शिरिष्टी सथिती और सहार में तुमारे गुण सदा समरत है उन्हें तीनों गुणों से उत्पन हम बिर्मा विश्णु एन संकर नेमा नुसार कारिये में तत्पर रहते हैं अपन्य अत्मों इस पविट्र शिरी मद देवी भागवत ने यानि देवी पुराण ने अब चंद पग्मतियों में चार कंसर्प्ट कलियर कर दिये एक तो यह है कि बिर्मा विश्णु महेश नासवान है इनकी जनम मरतू होती है और दूसरा यह है कि दुर्गा इनकी माता है शिरी देवी जी और तीसरा यह हो गया कि रजगुन बिर्मा सतकुन विश्णु तंपुन शिव जी हैं और चौथा ये हो गया ये केवल नियमित कारिये कर सकते हैं जिसके भाग में जैसा है जैसा करम करेगा वैसा ही फल ये दे सकते हैं अब ये असानी से समझ में आ जागी कि जैसे एक बिर्माजी की मरतू कितने काल में होती है कितने समय में बिर्माजी का एक दिन एक हजार चतुर योग का होता है इतनी ही रात्री एक चतुर योग में सत योग तरेता दुआ पर और कलियों के चारों योग आते हैं इनका कुल समय चारों योगों का 43,20,000 होता है और बिर्माजी का अब इस 43,20,000 को मान करें तो गिन्टी बंद हो जागा नहीं आब हमारे को इसलिए इनको फिर चतुर योगों में ले लिया एक हजार चतुर योग का दिन इतनी ही रात्री और तीस दिन रात का महिना बारा महिने का एक वर्ष और सो वरस की बिरमाजी की आयो और बिरमाजी की मरत्यू होगी फिर इसी परकार इस साथ गुना विष्णु जी की आयो विष्णु जी की मरत्यू होगी फिर विष्णु जी से साथ गुना फिर संकर जी की आयो शिव जी की आयो और उसकी भी मरत्यू होगी ऐसे जो शिवजी मरेंगे उसमें उननचास बार बिर्मा मर चुके होंगे और वरतमान की जो आत्मा बिर्मा जी की है वो अन्य योनियों में चली जाएगी अपने करमाधार पे और उसमें साथ विश्णों मर चुके होंगे उनकी भी अन्य योनियों में आत्मा चली जाएगी और अच्छी आत्माओं में से नए बिर्मा और विश्णों ये काल अपनी पत्नी दुरुगा से उत्पन करके और उनको युवा रखता है त्यार रखता है कमपनी में इनके मरते ही उनको रख देता है और फिर उननचास यानि उननचास बार विश्णों की मरत्यू के बाद एक तमोगन सीव की मरत्यू होगी काल के पूतर सीव की मरत्यू होगी और उस ऐसे सत्र हजार बार सिव की मर्टू के उपरांत एक ब्रमान्ड का विनास होगा और इस सर्पृस यानि इनके पिता इस काल रूपी ब्रम की मर्टू होगी अब ये कहता चोथे जाके नूमे सलोक में की ताजीम है कि मेरे करम और जनम अलोकिक है अब ये कैसे जनम अलोकिक है यहां मर्तू होगी मर्ते समय पूरे ब्रमान में आग लगेगी और दुरगा भी मरेगी और ये भी मरेगा और सब के सरीर ऐसे जलेंगे क्योंकि इनका सरीर हमारे से काफी मजबूत मेट्रियल का है तो उसमें ग्यारा सुरिये और आजाएंगे सौर मंडल में गुमते गुमते एक दम इकटे हो जाएंगे एक कैस सुरिया की कितनी होती है और ग्यारा सुरिये और बिलकुल निकट आजाएंगे उसमें इतनी भेंकर आग लगेगी नो पटा कैसे फूटेंगे सब इर्थवी ये सबी ततों नास्क माएंगे कि उसमें इनका स्रीर भी काल का यानि सरपुर्श का और दुर्गा का स्रीर भी बुरी तरह जलेगा ये भी हाहाकार मचाएंगे बहुत बुरा हाल बुरी तरह रोएंगे परमेश्वर के विद्धान अमसार ये दुबारा सभी पराणी जीवात्मा किसी के नहीं मरती दूसरे ब्रमांड में चले जाते हैं 21 ब्रमांड है इसके पास और वहां इन दोनों का वहां जाते ही परमात्मा का विद्धान है पूर्ण परमात्मा ने विद्धान बना है वहां जाते ही इन दोनों का युवा सरीर पुने मिल जाता है दुर्गा और इसकाल का फिर उसी तरह से फिर नए बर्मांड की सरुवात ये फिर से करते है अपना अत्माओ अब ये इसकी जनव मर्तु का पता लगा सरपुश अब अक्सर पुश इसकी मर्तु कैसे होती है जैसे एक बर्मांड का विनास हुआ सत्तर हजार बार तरलो की है सिव की मर्तु के उपरांद एक बर्मांड का विनास हुआ और बर्म की मर्तु हुई सर पुश की ये एक युग माना जाता है कि इसका अक्सर पुरुष का एक युग और ऐसे एक हजार युग का दिन इतनी ही रात्री इसमें चतुर युग नहीं आता बिर्माद जी की आयु कैलकुलेशन में चतुर युग है और अक्सर पुरुष की आयु की जो गणना करते हैं इसमें चतुर युग नहीं है अउनली युग है एक हजार युग का दिन इतनी ही रात्री और इसका पर्माद कहां लिखा है गीता जी अद्याय नमबर आठ के सलोक नमबर सत्रा में उसमें चतुर युग नहीं है मूल पार्थ में इधोने अग्यानता से वहां बिर्मने का अरत होता है बड़ा भगवान यानि बिर्म से न बिर्म नहीं कह सकते हैं यहां अरत हिसका और वहां सतर में जाय के तेईसमें सलोक में वह पर्मक्सर बिर्म उस पूर्ण प्रमात्मा के लिए बिर्मने सबत प्रियोग होता है तो अनुद करताओं ने आठ में जाय के सतर में सलोक में यह यहां भी गल्तिक रखी है चत्र य यूग बना अक्सर पुरुष का और ऐसे एक हजार यूग का दिन इतनी हिरात्री ऐसे तीस दिन रात का एक महिना बारा महिने का वर्स और इस परकार बने हुए सो वर्स की आई यूएस अक्सर पुरुष की अब इसको अक्सर पुरुष को अविनासी इसलिए का जो इतनी परती अवेश्वर है वो अविनासी परमेश्वर है जिसकी कभी मर्तू नहीं होती जिसकी आयू की कोई सीवा नहीं है इसलिए गीता जी अध्याइ नंबर अठारा के सलोक नंबर 62 और 66 में कहा कि अर्जुन तू सर्वबाओं से उस परमेश्वर परमक्सरवर्म की सर्ण मज़ा जिसकी करपा से तू सनातन परमधाम को प्राप्त होगा सासवत्म सथानम और प्रमश्यानती को प्राप्त होगा गीता जी ध्याइ नंबर 15 के सलोक नंबर एक से चार में कहा कि तत्व दर्सी संत की पैचान बताकर कहा कि तत्व ग्यान प्राप्त होने के उपरां तू स्परमेश्वर के प्रमपदगी खोज करनी चाहिए जहां जाने के बाद लोटकर सादक फिर कभी संसार में नहीं आते श्रीमत भुक्त गीता जैनमर 7 के सलोक नंबर 18 में गीता ग्यान दाता ने इसलिए अपनी सादना को अपनी भक्ती को अपनी गती को अनुतम कहा है कि जनम और मरतू सदा बने रहेंगे तो भी मरेगा मैं भी बरूँगा श्यानती कभी नहीं हो सकती केवल उस प्रमेश्वर की सरन में जाने से श्यानती होगी अब प्रमातमा अपनी सचिदानंद गनबरम की वानी में कहते हैं क्योंकि सत गूरू लगे न कान न भैटे वा संत्रे एटी उमर बुलंद मरेगा अंतरे सत गूरू लगे न कान न भैटे वा संत्रे अब क्या बताते हैं, इतनी लंबी लंबी आयू भी हो जाती है तो भी मर्तु होगी, अन्त में तुम्हारा नास होगा कारण क्या है, कि सत्गूरु मे ले, कौन से संथ, सत्गूरु कौन सत्गूरु सोय सत्षबद बतावे, और गुरु कुछ कम नावे सत्थ सब्द जो सच्चा नाम सच्ची साधना बताता वो सत्गुरु और ना भेटे वो संत रे तत वो दर सी संत नहीं मिले जो चोथे दाएगे चौतिसमें सलोक में परमान है जिनके विशे में जिस कारण से इतनी लंबी उमर होकर भी तुमारी जनम और मर्तु ऐसांती सदा बनी रहेगी इसलिए परमेश्वर ने कहा कि समझा है तो सरदर पाओं बहुर नहीं रे ऐसा दाओं बोलो सत्गुर्देर परम पिता परमात्मा पूर्ण ब्रम सारी सिरिष्टी के रचनहार सभी आत्माओं के जनक ये कबीर साहिब जी हैं कबीर परमेश्वर है इनको परम अक्सर ब्रहम कहा जाता है ये परमात्मा हम काल जाल में फसी हुई दुखी आत्माओं को एक सहारा देने के लिए आते हैं और साथ में हमें परमात्मा यानि अपनी ही जानकारी वो देने के लिए यहां पर गट होते हैं आप जी ने शिरिष्टी रचना के अंदर सत्संग सुना हम कैसे यहां कस्ट उठा रहे हैं तो परमात्मा आके हमें याद जिलाते हैं जोटे सुख को सुख कहें ये मान रया मनमूद ये सकल जबी ना काल काहां कुछ मुख में कुछ गूद कबीर परमेशवर जी ने हमें याद दिलाया कि तुम इस काल के जाल में फसे हुए हो और जो तुम्हें यहां इस काल ने रोका हुआ है जिस आधार से ये आपका जूटा सुख है क्या बताते हैं परमात्मा बिट्टा जाया खुशी हुई बहुत बजाए थाल आना जाना लगया हुआ है जोंकीडी का नाड कुनात्मा पहले राजा लोग जिनके यहां पुत्तर की प्राप्ती होती थी बहुत खुशी मनाया करते थी और पूरी नगरी में बैंड बाज्जे बजवाते थे सेनाही बहरी बाज्जा करती थी और राजा के लड़का होने की खुशी में पूरे बाजार में मिठाई बाटी जाती थी अब उसी तरह की रीस नकल ग्रीब जनता भी करने लगी वो बैंड बाजा तो नहीं बजवा सकती थी पूत्र होने के उपलक्स में लेकिन एक थाली ले लेते थे हमारे एक सेत्र में विशेश कर थाली लेक है थाली और उसका डंडी ते जो कर गंटी बजाया करना सकूल की नो बजाया करते थे तो उस से ये पता लग जाता था आस पास में के उनके घर में संतान होने वाली थी थाली पीटने की थाली बजाने की आवाज सुनकर अंडर शूट हो जाता था कि उनके लड़का उठपन हुआ है अब परमात्मा कहते हैं परमेश्वर कबीर जी कहते हैं कि तुम यहां किस वस्टू को अपना मान कर उस पर खुसी मना रहे हो एक व्यक्ति के व्योहा के लगवग बारा वरस के उपरांद पूत्तर की प्राप्ति हुई वो स्वम भी इकलोता पूत्तर था उसके भी बारा वरस के बाद पूत्तर हुआ वहा के उपरांद गर में बहुत खुसी मनाई गई आसपास के बहुत से व्यक्तियों को वहां आहर कराया गया बेंड बाजे वजवाए डानस करया खुसी मनाई लाखों रुपे खर्च किये पूत्तर प्राप्ति की खुसी में और अगले वरस तक वो लड़का जीवित ली रहा अगले जनम दिन को वो नहीं मना सके मर्चू होगी अब पूरा परिवार टक्कर मार रहा है रो रहा है तो यहां प्रमात्मा कहते हैं तुम जुटे सुक को सुक को हो और ये मान रहा मनमोद ये सकल चबी नाकाल का कुछ ये सब काल आहार है आज आप को बताया था सत्सक में सुनाया गया था कि जैसे कसाई बकरे पालता है नर और मादा को वो छोड़ देता है उस अपने ग्रूप में अपने एक उसने चारों तरफ से रोक रख़या होता है पूरा उसको बाड़ा बोलते हैं और वो वो बकरे और बकरियां संतानो उत्पत्ती करते हैं उनके अंदर बहुत आपस ममता और मोह होती है और उनको वो कसाई खा जाता है परमिश्वर कबीर जी ने हमें बता है कि ये काल 21 ब्रमांड का स्वामी है इसे सरपुरस भी कहते है इसे जोद्स रूपी नरंदन भी कहते ह है ये 21 ब्रमांड का स्वामी है इसको सराप लगया हुआ है एक लाख मानोसरी धारी पराणियों के आहर करने का जिस कारण से ये प्रति दिन एक लाख मानोसरी धारी पराणियों की मर्टू कर देता है और 35 प्रतिसद एक्स्ट्रा परती दिन यह उत्पन करता है अब वह झो मर कर जाते हैं वह उसी उसी रस्ते से जा रहे हैं जो जनम लेने के लिए आ रहे हैं वह उसी रस्ते से आ ऐसे लाइन लगी रहती है उसारा दिन जैसे इक कीडी के नाल देख्या हो आपने चीटीयों की kतार होती है लाइन होती है लाखों चीटियां इदर बखाग रही है लाखों इदर बताई कि french पुनात्मा जो प्रमात्मा न यह सचाई बताई है हम इस सताई से परिचित नहीं थे जिस कारण से प्रार्व में ये बाते हमें अठपटी सी लगती है वो तो हमारे अज्ञान की अज्ञान की देन है जो हमें अच्छी सत्वस्टू तो जूठी लगती है और जूठी वस्टू को हम सत्व मालते हैं प्रमादमा हमें याद दलाते हैं प्रमादमा हमें याद दलाते हैं कि तुम इस सनसारिक वस्तों को अपनी मानते हो छोटी छोटी बातों पर जगडा कर लेते हो टेंसन बना लेते हो मुक्द में कर देते हो आपकी तो काया भी नहीं है इस रीर भी आपका नहीं है इसको भी एक दिन त्याग कर जाओगे फिर यह संपत्ति आपकी कहां से हुई है सर्व सुने की लंका थी लंका पती रावन ने अपनी नगरी में सोन्य के मकान बना राखे थे स्वर्ण के गॉल्ड के सोन्य की इटे और सोन्य की गार्या बना करके महल बना राखे थे रावन इतना रिच किंग था इतना धनी राजा था कि लंका की मंडियों में हीरे मोती और जवारात ऐसे बिक्या करते जैसे यहां करनाल की मंडी में दान बिक्या है अब ये इसाब लालो वो कितना पैसे वाला था जिस शुक को जिस वस्तु को हम उत्तम मानते हैं बहु मुल्य मानते हैं वो रावन के पास सबसे अधिक थी और प्रमात्मा कहते हैं कहते हैं बगती बिना क्या होते हैं ये भर्म रहा संसार एक गराम सोना भी नहीं प्राप्त हुआ रावन जब संसार छोड़ कर जाने लगया सबी यहीं छोड़ गया और उसी के जोड़न तोड़न में ज़्यादा धन प्राप्ति के लिए अनुस्ठान किया करता था मैं गणादनी हो जाऊं सिधिया हो जाएं परमेश्वर कबीर जी हमें बताया करते थे तीन लोक का राज जीव को जै कोई दे लाख बधाई क्या करें जै नहीं नाम तेने यदि इस जीव को तीन लोक का भी रज दे दे और फिर उसको बधाई क्या करें यदि नहीं नाम तेने यदि भगती नहीं करता है तो तीन लोग का सासक भी है वो अपना जीवन विर्थ कर रहा है अगम निगम कूँखो होजले बुधी विवेक विचारे उदे अस्त का राज मिले है तो बिन नाम ब्यगारे अब प्रमात्मा कबीर प्रमेश्वर जी हमें याद दिलाते है ये दी भगती नहीं करता है ये मनों सिर्धारी प्राणी है तो ये ऐसा बताते हैं जैसे राजा होता है और जो भगती नहीं करता है उसकी क्या दसा बताई है प्रमात्मा कहते हैं अगम निगम को खोजले बुष्य का विचार कर और बुधी विवेक विचार थोड़ा सा बुधी को परजोर दे करके सोच उदे अस्त का राज मिलाए उदे अस्त यानि जहां से सुर्य उदे होता है और जहां अस्त होता है यानि पूरी पर्थुई का राज मिल जा तोब नाम बिगार बिगार किसे कहते हैं, पहले हम छोटे छोटे थे तब हमारे गाउं में ये थ्री वी लड़ जाया करते थे बड़े वाले, टेम्पू, सकूटर का आकरते हम इन हैं, एक सकूटर जाता था हमारे गाउं से, लख्ण मादरा साथ आठ किलोमेटर है, रोब तक जीन्द रोड पर है, रोब तक से लगब पंदरा सोड़ा किलोमेटर है, वो सकूटर वाला एक दिन नहीं आया, तो उससे पूछने लगए, कल क्यों नहीं पहुंचा, तू क्या कारण था, वो कहने लगए, कल मैं बेगार में फस गया, बेगार, बेगार क्या होती थी, पहला, आज से लगब पचास वर्स पहले की बाद, पैंतारीस वर्स पहले की बाद, उसमें क्या करते थी, पुलिस वाले एक टेंपू या जीप वाले को सुब पकड़ लेते थी, और सारा दन इधर उदर जो भी उसने कुन फिल्ड में कोई अपना काम करना था, कि ता रेड मारनी थी, कोई जोर पकड़ना था, या कोई किसी परकार का कोई काम करना था, उस टेंपू वाले को ले जाते थी, और वो टेंपू वाला सारा दिन चलने पर रहता था, उसको रुकने नहीं देते थी, अपने पल्ले से पैसे खरचता, तेल डलवाता, और सारा दन दोड धूप, शूब ले जा रात के ग्यारा बारा बज़े छोड़ते थी, उसको बिगार काहा करते थी, बिगार का अर्थ समझवों, कि मैं नत्वगणी और पैसे अपने पास से खरचत करने, इंकम एक नए पैसे की नहीं, उसको बिगार काहा करते बिगार, तो पुन्यात्माओ, आज चाहे कोई कोई पती है और चहे कोई अरब पती है खरब पती है और चहे कोई पूरी पिर्च्वी का पती है यह धी वो भगती नहीं करता तो वो समझो बिगार कर रहा है बिगार बेगार कर रहा है अपने आत्मों एक राजा है वो अपने पिछले पुन संस्कारों को परियोग कर रहा है पिछले जनम जनमांतरों की जो पुन कमाई थी उसकी, जिस कारण से वो रज्य पद को प्राप्त है, अब उसको वो नस्ट कर रहा है, बरबाद कर रहा है, अपना उपयोग या दुरपयोग जैसा भी वो कर रहा है, उसको अपनी पूरब जनम की कमाई को ही वो खर्च रहा है और भविशय के लिए कुछ त्यारी कर नहीं रहा क्योंकि वो भगती नहीं करता और अंत में वो इस शरीर को जब छोड़ के जाओगा उस में खाली हाथ होगा और सारा जीवन वो बेगार कर गया बेगार अपने आत्माओं हम जब तक इस तत्वग्यान से परिचित नहीं थे तो हमें ये राजा लोग बहुत बड़े दिखाई देते थे और आज हमें ये ऐसे नजर आते हैं जैसे बच्चे खिलोणों से खिला करते हैं क्योंकि प्रमात्मा आप कहते हैं कबीर जी कबीर सवजग न्यर्धना दनवन्ता ना कोवे दनवन्ता सोजानियों जिस पर राम नाम धन होवे राम रटत कन्या भली साक्यट भलोन पूत छेरी के गल में गल थना हो जिस्म दूद ना मूत राम रटत दारी दर भलो तूटी गर की छान वो सुन्दर मेल किस काम के जान भगती नहीं भगवान राम रटत कोड़ी भलो चूचू पड़ जो चाम ये सुन्दर सरीर किस काम का जामुख नाहीं नाम जिव्या तो आए भली जो रट हरी नाम नहीं तो काट फैंक दियो ये मुखम भलो ना चाम परमेश्वर कबीर देव जी कितनी महिमा बताते हैं भगवान के नाम की और मानो सरीर की कहते हैं राम रटत दारीदर भलो दारीदर वाने कती नरदन वेक्ती और इतना नरदन के उसने जोफड़ी डाल रखी मकान के सथान पर उसम और जोफड़ी की वी उपर की छत यानि छान कहीं से तूटी फूटी पड़ी और यदि वो परमातमा की सत बगती करा है वो उस राजा से भी कहीं कई गुणा अच्छा है जो सत भगती नहीं कर रहा राम रटत दारी दर्भला तुटी घर की चान वो सुंदर महल किसे काम के जा भगती नहीं भगवाने राम रटत कोडी भलो चू चू पड़े जो चाम वो सुंदर सरीर किस काम का जा मुख ना ही नाम अब क्या बताते हैं प्रमात्मा के बगती करने वाला चाहे कोई रोगी है दुखी है वो बगती करता है वो ही भला है और एक दिन प्रमात्मा उसके दुख का भी निवारन अवस्य करेगा क्योंकि प्रमात्मा के गुणों में लिखा है और जो भगती नहीं करते हैं कितने सुंदर सरीर है कितने उनको जूठा सुक प्राप्त है वो अपने पिछले पुनों को नश्ट कर रही है तो यहां प्रमात्मा कहते हैं राम रड़त कोड ही भलो जिसके कोड लाग रहा हो और ओभी भगती कर रहा है और वो सुंदर सरीर किसका अमकाजा भगती नहीं भगवान अपने आत्मों प्रमात्मा बताते हैं कि कबीर सुक के मत्थे पत्थर पड़ो जिस्ते नाम हर देते जावे और बलहारी उस दुख के जो पलपल नाम रटावे पनात्मों यहां नब्बे परतिस्त सरधालू महा दुखी आए है कोई सारीरिक कस्ट से कोई मानसी कस्ट से कोई किसी परकार से कोई किसी अभाव से नब्बे परतिस्त वो प्राणी है जो महा दुखी थे प्रहरम की और दीरे दीरे आज उनको सुक्ष हो गया तो उनके लिए वो दुख जिस दुख के कारण वो परमात्मा की सर्ण में आ गए उनके लिए वो दुख वरदान सिद्ध हो गया यदि उन पर ये दुख ना आता वो प्रमात्मा की खोज नहीं करते है प्रमात्मा के लिए नहीं चलते है तो प्रमात्मा कहते है इसे सुख के आग लगे भाडब जाओ इसा सुख जिसने भगवान की भूल पड़े सुख के मत है शेला पड़ो पत्थर लगो इसे सुख के जो नाम हर दे से जाव है और बलहारी उस दुख के जो पलपल नाम रटाव है परमात्मा हमें क्या कहना चाहते हैं कि तुम इस गणे सुख की जो नचा मत करियो ये जूटा सुखियां का जीव का सत्रू है और परमात्मा थोड़ा बहुत कस्ट होता तो हमारे ही कर्मों का क्योंकि हमारे कर्मों का अंतनी पाप कर्म योगों योगों के धेर लगे हुए वैसे तो परमात्मा इन सभी पापों को काट देगा लेकिन थोड़ा बहुत कष्ट हमारे उपर बना रहे तो अच्छा है क्योंकि हम बगवान ना बुले और ऐसी विवस्था पर भू अवस्य रखेगा तो पुन्यात्मों पुन्यात्मों यही बताना चाहते हैं कि रामर्टत कन्या भली और सक्ट बलाना पूत जैसे बकरी के गल में गल थना जिसमें दूद नमूत अब जब कितनी प्यारी आख्या दी है कबीर वगवान ने कि जो लड़की बेटी अब हमारे समाज में एक विशेस कमजोरी रही है अब भी बहुत है कि हम बेटे और बेटी में बहुत अंतर मानते रहे हम पूतर की प्राप्ती पर तो थाड़ी पिटें बदहाई बाटा बंडा और किरा कि उद्ध मस्तार जै नाच्चों रगाउं अर बेटी हो जा मू इसका कारण क्या था कि नकली गुरुवों ने समाज में ऐसी धार ना फैलाजी कि बेटे बिना मुक्ति हो को ना मुक्स बेटे से होता है और उधर से बेटी की ऐसी दुरुक्ति करदी दहिज का कारण बना के तो हम बेटियों में बेटों में गणान तर्मानन लाएगे यह भी हमारी महा कमदोरी और भूल है क्योंकि हम सारी उलटी रिती अपना रहे है जो हमें दुख दुख दे सकते हैं सुख नहीं दे सकती अब जैसे बेटी का वहा करती आ और बेटी ने नाम ले रखा वो अपने जीवन रूपी सफर में बेटी चलेगी तो प्रमात्मा उसके उपर आने वाली आपतियों को खत्म कर देगा बेटी को दुखी नहीं होने देगा अब बेटी दुखी नहीं होगी तो मात्पिता भी बगती ठीक से कर सकेंगे तो कि बेटी दुखी होगी तो मात्पिता भी टेंसन में हो जाएंगे तो इसलिए प्रमात्मा कहते हैं राम रटत कन्या भली और साक्ट बला नपूत और छेरी के गल में गल थना जिसमें दूद नमूत कहते हैं वो साक्ट बेटा साक्ट उसे कहते हैं जो स्वेम भक्ती स्वेम भी नहीं करे और जो उसके अंतरकत उसके प्रैसर नहीं है आधीन है उनको भी भक्ती नहीं करने देता है अब पुत्र युवा हो जाता है भक्ती वो करता नहीं तो उसके जीवन में भी दुख आएंगे, क्योंकि यहां तर सुख और दुख दोनों का मिश्रन करके प्रारत बना रखे हैं, अब वो पूतर जो भक्ती नहीं कर रहे हैं, वो तो माता पिता भक्ती कर रहे हैं, तो उनमें बाद हक बनेंगे, क्योंकि कभी उस पर कुछ हापत त्यारी है, कहीं पर कुछ कबाडा कर रहा है वो, तो यहां प्रमात्मा कहते हैं, वो बगती हीन बेटा, इस परकार मात पिता के वदन है उसके उपर, जैसे बकरी के गल में एक थन जैसी खाल लटकिया करती है, ना वो दूद उता उसमें, ना वो किसी अन्य काम आती है, अ तो परमात्मा कहते हैं, नाम रटत कन्या भली साकट वलान पूत, जैसे छेरी के गल में गल थना, जिसमें दूद नमूत है, वो एक अन्य का काम नहीं आता, अर खाम खां का वदन गल में लटक रहा है, ऐसा वो पूतर है जो भक्ती नहीं करता, उन माता पिता के लिए जो अब परमात्मा क्या याद दिलाते हैं, दुख में सुमरन सब करें, सुख में करे ना कोई, जै सुख में सुमरन करें, तो दुख का है कोई सुख मैं सुमरन किया नहीं, दुख मैं करते याद, कहे कबीरता दास की, अब कोण सुने फरियाद, आए हैं सो जाएंगे, राजा रंक फकीर, एक सिंघासन चड़ चलें, एक बंधे जात जुनजीर, प्रमात्मा कबीर देव जी बताते हैं कि मर्तु तो तुम सब की होगी, लेकिन मर्तु मर्तु में बहुत अंतर होगा, जो भगती नहीं करते हैं वो पराणी, उनकी बहुत दुरुगती होती है, और यम के दूट उनको पकड़ कर ले जाते हैं, जन्जीरों से बांध कर ले जाते हैं, जैसे पुलिस वाले प्राजियों को बीड़ी अत्कड़ी लगा कर ले जाते हैं, और जो भगती करते हैं, उनको प्रमात्मा जहाज में बठा कर, सिंगासन पर बठा कर ले जाते हैं, इसलिए प्रमेश्वर हमें याद दिलाते हैं कि तुम साधना करो, भगती करो, क्या बताते हैं, आजा बंदे सरन राम की फिर पथे पछतावे गावाई, आजा बंदे सरन राम की फिर पथे पछतावे गावाई, बालू की बीत पवन का खंबा कब लग खेर मनावेगा आजम तेरे गट नेंगे रहे तूं राम कहने ना पावेगा आजम तेरे गट नेंगे रहे तूं राम कहने ना पावेगा बाई आजा बंदे सरण राम की फिर पच पचतावेगा काल बली तेरे सिर पर बठा ये बुजा पकड ले जावेगा काल बली तेरे सिर पर बैठा भुजा पकड ले जावेगा मात पता तेरा कुटम कबीला सारा ए खड़ा लखावेगा बाई आजा बंदे सरण राम की फिर पच पच पचतावेगा दर्म राज तेरा लेखा लेगा वहां क्या बात बनावेगा लाल खंब से बंध्या जागा बिनसत गुरु कोन छुटावेगा लाल खंब से बंध्या जागा बिनसत गुरु कोन छुटावेगा बाई आजा बंदे सरण राम की फिर पच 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 दिया लिया तेरे संग चलेगा या दराढ क्या रह जावेगा कहे कबीर सुनो भैसा धो करणी के फल पावेगा कहे कबीर सुनो भैसा धो करनी के फल पावेगा बाई आजाह बंदे सरन राम की फिर पाच्छे पिछतावेगा अब परमात्मा कबीर देव जी कहते हैं कि तुम्हारा ये सरीर इतना वीक है इतना कमजोर है जैसे बालू रेत रादुस्थान साइड में ज़्यादा होते हैं टीपा रेत कहते हैं उसकी कोई दिवार बना दे एक दो फुटकी और वो इतनी कमजोर होती है किसी पसू के पैर लग गया तोड गिर जा वर्सा आवे तो कट के गिर जा तेज हवा चाल लग उसकी स्कोरिंग वोकर के हुआ खुतम हो जा के बालू की भीत और पवन का खंबा ये सरीर आपका इतना कच्छा मैटेरियल है और इस इस्वास से ये खड़ा है सपोर्टिड है और कहते हैं इसमें कब तक तू जीना चाता है कब तक खेर मना होगा इसकी है अब हम पुनात्मों ये सरीर हमने कितना पिरियल लग ए अपनी जीवन रक्षा के लिए कोई रोगी अपनी सारी संपती को बेच कर अपना ट्रीटमेंट करवाना चाता है कि किसी परकार मेरा जीवन बच जावे अब परमात्मा कहते हैं तो कब तक बचना चाता है इसमें अब परमात्मा ये याद दिलाना चाते हैं में तो कब तक जीवित है कब तक रहना चाहता है इसका ये है क्या हम कभी इतनी सोच नहीं करते इतना विचार नहीं करते हमें इतना समय नहीं छोड़ रहा क्या काल दे हैं हमारे अंदर इतने विकार को बदबर राखी है ये स्रीर हमारा कैसा है जैसे आपने सड़क के ऊपर कभी दुर्गट नाम है कोई कुटा मरे हुआ देख्या हो और उसकी आंथ पड़ी होती है कहीं पर कम से कम भी एक दो फूट तक लंबी चार चार फूट तक लंबी और उसके स्रीर का चाम सड़क पर चिपका हुआ होता है हाड अलग से पड़े है रक्त बह चुका होता है ये मैट्रियल आप के अंदर है और उस कुटे मरे हो को देखर हम नो मू कर लेते हैं हमें वो कितना अभदर लगता है बुंडा लगता है और उसी के अंदर हम लिप्टे पड़े है तो परमात्मा हमें याद दिलाते है तुम आप ये कहते हो ये बगवान मेरी रक्षा करना मैं मरना जाओं कबीर साहिब कहते है मुझे या चिनता है के तुम जी कैसे रहे हो इसमें तुम जीवित कैसे हो तुम डर रहे हो मरना जाओं और मुझे यह चनता है तुम जीविद कैसे इस सांग में इसमें क्या है यह हाट फसा रखे बीच में उपर के सामल पेट दिया बीच में नाड़ी और मास बढ़ दिया इसमें ठूक टटी पिसाब बल गम पतानी के के ठोक रखे अब परमात्मा कहते हैं इस सरीर को अब यह प रुक्सा और विवस्था में लगे रहते हो या नालाकी बताई है इस मिट्टी से हम सोना बना सकते हैं इस से हम प्रमात्मा प्राप्ती कर सकते हैं यह इतना अच्छा भी है यदि इसका सदपयोग किया जागा अन्यत्था क्या होगा आजम तेरे घटने गेर तूं राम कहन ना पावेगा अंत्स में जब मृत्व होती है बगती ही नप्राणी की काल के दूठ सुक्सम रूप से अंदर से उसकी जुबान खेंच लेते हैं जुबान पकड़ लेते हैं कहीं यह नाम जाप ना कर ले बगवान का कैटे हैं फिर तेनकोई को आणा चाहाँ ना अक राम बोल या कोई मंतर बोल नहीं बोल सकता है वो तो पहले अब भ्यास करना पड़ाएगा उस भगवान के नाम जाबत है वो यम के दूत आस पास भी को नहीं आओं फिर उसमें इतनी सकती होती जैसे आल आउट के निकट मच्छर नहीं आ सकती और जिसने आल आउट नहीं लगा रहा है खिए उसके तरक कान पर लड़ागा रहा है तो भगती रूपी आल आउट जिसने नहीं लगा रहा है खिए उसको तो यहम के दूत दुरुट्टी करका मारेंगे काल बली तेरे सिर पर बेठा ये बोजा पकड़ ले जावेगा मात पिता तेरा कुट में कभी ला सारा एक खड़ा लखावेगा कहते हैं काल जो तेरा आवगा तुझे लेने के लिए कोई नहीं बचा सकता है आए अभमुन श्रधालों के अनुभव जानते हैं जो जगत गुरु तत्वदर्शी संत रामपाल जी महराज जी से दिक्षा प्राप्त कर चुके हैं तथा उनके द्वारा बताए गए भक्ती मार्क पर चल रहे हैं संत रामपाल जी महराज से नामदिक्षा लेने से पहले क्या आप कोई भक्ती साद्ना भी करते थे स्वामी स्वरूपाननजी का पांच साल वहां रहा सर इस पर कार मेरा भरम्न काल रहा पर्मात्मा की खोज में सत्थी की खोज में अ परंपरा के कुल देवी को मानते थे तो वो कुल देवी की साधना मैं भी किया करता था सर मैं साधना करते करते घर से दूर पंजाब चला गया था कई जगे मंदिरों में रहा और माता जो है लोगों की समस्याएं सुना करती थी और समस्याओं को मैं हल किया करता था माता के माध्यम के और इसके साथ-साथ जो है सर जी मेरे को लोगों की समस्याएं तो दूर होती थी लेकिन अपनी समस्याएं जींगी तियों रहती थी मुझे चर्म्रोग की शिकायती सोलब अब स्टाम है जो पचास साल तक रही सर जी लेकिन मेरी समस्या दूर नहीं हुई कई बार मैंने माता से पूछा तो माता ने कहा कि इसका समाधान हमारे पास कुछ नहीं है लेकिन लोगों की समस्याएं दूर होती थी मेरी समस्याएं कोई हल नहीं होती थी मैं इतना रोग ही हो गया था कि सर जी मैं आत्मात्या करने की सोचने लग गया एक बार जो है गुरुजी का सतसंग सुना मैंने टीवी के माध्यम से तो फिर जो है मैं इसकी खोज में लग गया कि गुरुजी ये क्या बता रही है सास्त परमानित में तो हम तो मानते थे माता दुर्गा आजर अमर अभी नासी हैं और ये तो कहते हैं कि इन सब का जनम और मरण होता है सर जी मैं मंदिर में पुजा रही था दुर्गा माता के मंदिर में और इनी की पूजा किया करता था यह मेरे बाल लंबे थे और इस परकार से मैं मंदिर में पूजा किया करता था लोगों की समझे हैं दूर किया करता था यह मेरी पुरानी फोटों भी है मेरे साथ सर फिर क्या कारण बना कि आप संतरामपाल जी महराज की सरण में आए मैं टीवी देख रहा था एक बार जो है संतरामपाल जी महराज जो है सत्संग में सुना रहे थे कि इस सार नाम की बहुत चर्चा किया करते थे मैंने अनेक पंथु में जैसा कि पूरू में मैंने बताया कि मैंने अनेक पंथु में गया तो उन से सार नाम जो लिया था मैंने ह ससंग मैं बता रहे थे कि धरमदास मेरी लाग दोहाई सार शबत की दिबाहर न जाई साथ सार शबत जो बाहर पढ़ी विजली पीडी हंसना तरी ये सार नाम दो अक्खर का ये सार नाम सब्द क्या है ये मेरी समझ में नहीं है मैंने कहा इसका मतलब कुछ यहां नया है इसको खो जा जाए संतर रामपाल जी महराज बता रहे थे बिना सार नाम के कोई पार नहीं उतर सकता है तो मैंने सोचा कि यह कोछ नया है तो इसे जाना जाए इस परकार मुझे भगजी एक बार पुष्टक बितरित करने वाले आए थे ग्यान गंगा के माध्यम से मेरी बहुत बनी कि मैं गुरू जी के इस ग्यान को जानो और इस ग्यान के माध्यम से उस सार नाम को जानो कि वह सार नाम नया ऐसा क्या बता रहे हैं जो बार बार संतर रामपाल जी महराज बता रहे थे कि यह सार नाम की चर्चा किया करते थे मैंने तो पहले जो गुरू के पास गया तो मैंने समझ लिया कि यही फाइनल ग्यान है लेकिन इससे मेरी संतुष्टी नहीं हो रही थी फिर नाम दिख्षा केंदर में मैंने संत रामपाल जी महारा से नाम दिख्षा ले सर संतरांपाल जी मारास से नामदिक्षा लेने के बाद क्या आपको कोई लाब भी मिले सर जी सबसे पहले लाब तो मुझे ये मिला कि जो बचपन से मैं 6 वर्षी की अवस्ता से जगए जगए भटक रहा था सत्य की खोज के लिए तो सबसे बड़ा लाब तो मुझे आध्यात्मिक लाब मिला सत्य ग्यान का मारगा जो बेद परमानित गीता परमानित जो ग्यान था जो पूर्ण मोक्षी का मारग था वह पूर्ण ग्यान मुझे पराप्त हुआ और दूसरा लाब ये हुआ, सर जी की जो मेरे को सारेरिक चरम रोग था, वह सोल वर्ष की अवस्ता से शुरू था, सर जी, वह पचास साल में जब मैंने दो वर्ष पूर हुए, मैंने संदरामपाल जी महाराज से गुर्दिक शाली और उसके बास विदिवत साधना करी, मेरे पूरे सरीर में चरम रोग था, सर जी, मैं बहुत ब्यथा से पीडित था, उस रोग से, वह आज बिलकुल भी नहीं है, उसके साथ साथ मुझे अन्य लाब भी हुए, जैसे पाहिल सी की सिकायत थी, माइगरेन पैन था, पेट दर्द था, और पारिवारिक कलह भी था, और बहुत आर्थिक लाब होते हुए भी कुछ नहीं बचता था, तो आज संतरामपाल जी की दया से मुझे हर परकार से लाब है, सारे लाब है, परिवार में सुकसानती है, और मेरे जीवन में भी सुकसानती है, और मैं रोग उसे भी मुकती है, मैं अपनी जिंदगी से इतना परिशान था कि मैं इस रोग के कारण आत्महत्या करने की सोच ली थी मैंने, लेकिन संतरामपाल जी की दया हुई कि जो मैं साधना चैनल के माध्यम से, ग्यान गंगा के माध्यम से मैं इस ग्यान तक पहुंचा, इस ग्यान में पहुंचने के बाद मैंने जो है, नामदान क करने की सोच रहाता है मालिक आपको कोटी-कोटी परणाम है जो इस दास को पुन है जो है जीवन दान मिला है सर संट रामपलजी महाराज से नाम दिख्शा लेने के बाद आपको बहुत सारे याव मेले सर कहा जाता है कि गुरू नहीं बदलना चाहिए गुरू बदलना पाप है आपने बहुत सारे गुरू बनाए और फिर आप संत्रामपाल जी माराज की सरण में आई सर आपने बहुत सारे गुरूओं को छोडढ और फिर आपने संत्रामपाल जी माराज को चुना तो संत्रामपाल जी माराज में ऐसा क्या लगा जो उन गुरूओं के पास नहीं था सर जी उन गुरू के पास जो है पूर्ण मोक्षी का न तो मारग था न पूर्ण सांती दिन ने कोई रोग का समाधान होता था बस एक थोड़ा सा मन बहलाव लगा लिजे या टैम पास लगा लिजे इस परकार हमें नहीं लगा कि वहां से कोई संतुष्टी मिलेगी यहां तो सास्त्र परमानित सास्त्रों को खोल के दिखाया जाता है कि परमानित वित परमानित ग्यान है यह इस ग्यान में आने से हमें बहुत लाब मिले परमानित ग्यान है संतर रामपाल जी ने इसमें जो है बेदू का गीता का जो हमारे सद्गरंत हैं बाइबल कुरान आपको बहुत सारे लाब मिले। तो जो दर्सक आज आपको ट्वी पर देख रहा हैं खास करके उत्तराखंड के लोगों को आप अपनी भासा में क्या कहना चाहेंगे। मैं बहुत देवी देवताख सरण में बहुत देव डांगरूँ कोई लाब ना मिले। आज यहां पूर्ण परमात्मा धर्ती पर आर्यान और सब लोग ये ग्यान में जूड़े और ये ग्यान बठे लाब उठा और मोक्ष तरफ के जाकर सब लोग। संत्रामपल जी मारसे नामदिक्षा कैसे ली जा सकती है। सर जी बिभिन ने टीबी चैनलों के माध्यम से और यूटूब के माध्यम से इस्टाग्राम के माध्यम से फेस्बुक के माध्यम से और तमाम जो है पूस्तकों के माध्यम से चैनल है गुरुजी का 24 गंटे सत्संग चलता है टीबी के माध्यम से उसमें कॉंटक्ट नमर हो सत्साहिं जिन पर संत्रामपलजी महराजी द्वारा ओनलाइन निशुल्ट नामदिक्षा दी जा रही है अपने नजदी की नामदिक्षा केंद्र का पता करने के लिए संपर्क करें 8222-88-0541